नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। Guess Paper की सीरीज़ में आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Teaching Of English, जो कि यानी कि हम इसको पेडागॉजी ऑफ इंग्लिश भी बोल सकते हैं, जो कि आपका BEd 2nd Year का आपका ये सब्जेक्ट रहता है। तो इसका Guess Paper मैं आज, आज आपके साथ आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। यूनिट वाइज कंटेंट अगर नहीं किया है तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, या फिर अगर यूनिट वाइज अगर आपको अब ज़्यादा लग रहा है तो तब भी टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। Guess Paper कर लेंगे तब भी आप 100% पेपर को अपने अटैम्प्ट कर लेंगे बड़े ईजिली, ठीक है। Guess Paper में जो भी क्वेश्चंस हैं वो बहुत ज़्यादा कम हैं, लेकिन जितने भी क्वेश्चंस हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 100% वही आपके एग्जाम में आएंगे। तो इसलिए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो या फिर Guess Paper की वीडियो रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की BEd 2nd Year की आपकी अब बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। अगर आप अच्छे मार्क्स गेन करना चाहते हैं तो Guess Paper को जरूर करके जाना है, अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं किया है, ठीक है। और Guess Paper करके आप 100% पेपर को अटैम्प्ट कर लेंगे बड़े ईजीली, ठीक है। और आज हम डिस्कस कर रहे हैं जो कि कर रहे हैं Teaching Of English, जो कि आपका पेडागॉजी ऑफ इंग्लिश भी बोला जाता है, ठीक है। Teaching Of English की मैं एक बात बता देता हूँ, ये जो आपका पेपर है इसमें बहुत ज़्यादा ईजी है, ठीक है, बहुत ज़्यादा ईजी है Teaching Of English, क्योंकि और इस, इसको लेकर बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। लेकिन खुश होने वाली बात यह है कि खुश होने वाली बात यह है कि ये जो आपका सब्जेक्ट है काफ़ी ज़्यादा आसान है और ईजी क्यों है, क्योंकि जो आपका जो पेपर है 2016 से, अगर मैं बात करूँ दो हज़ार, 2016 से लेके और 2019 तक, 2016 से लेके 2019 तक Teaching Of English के जितने भी क्वेश्चंस पेपर आए हैं सारे के सारे क्या हैं, रिपीटेड हैं, रिपीटेड है 2016 से लेकर 2019 तक, एक के बाद एक पेपर बिल्कुल ऐसा ही ऐसा, मैक्सिमम 95 से लेके 98% तक पेपर आपका रिपीटेड है टीचिंग, Teaching Of English का। तो सीधी सी बात है आपका पेपर भी रिपीटेड ही आएगा और जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा 100% वही आपके एग्जाम में आएंगे। अगर आप वो भी तैयार करके चले गए तो पूरा का पूरा पेपर आप अपना अटैम्प्ट कर लेंगे। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो भी क्वेश्चन मैं बताऊँ उसका आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। और सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो भी मैं बता रहा हूँ, वही आपके एग्जाम में आपको 100% आपको रखे हुए मिलेंगे। तो ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है इंग्लिश पेडागोजी के लिए। इन क्वेश्चन को करके जाइएगा और पूरा, पूरा पेपर अटेम्प्ट करिएगा। तो पहले क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, 1 2 3 और 4 बार आपका रिपीट हुआ है, ठीक है। 2016, 17, 18, 19, देखो हर बार पेपर, पेपर में ये क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ है। What is the need and importance of teaching literature in English in English curriculum, तो ये क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आपका रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। What do you mean by the literature, what is the need and relevance of studying literature in school curriculum, ठीक है। What is the need and relevance of studying literature in school curriculum, देखो बिल्कुल वही एक मतलब डिटो क्वेश्चन है, ठीक है। Define the literature, how literature is an integral part of school curriculum, तो ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा लेसन प्लान से रिलेटेड, ठीक है। लेसन प्लान से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको जरूर करके जाना है। एक क्या जो भी मैं बता रहा हूँ वो वाले लेसन प्लान करके चले जाना, उसमें से ही आपका हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, ठीक है। Make a lesson plan of prose और पोएट्री पर, ठीक है, और मेक अ लेसन प्लान पोएट्री और ड्रामा पर, ठीक है। मेक अ लेसन प्लान ड्रामा और प्रोज पर, ठीक है। Prepare a lesson plan of teaching a prose of any classes of our choice, ठीक है, जो भी आपकी चॉइस होगी। Briefly write about the method of the teaching poetry, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Make a lesson plan of poetry of any topic of your choice, तो ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहा है, तीन बार आपका रिपीट हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन की बात करते हैं, what do you mean by the audio visual aid. Audio visual media का जो क्वेश्चन है आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट आपका ये एग्जाम में आपको देखने को मिलता है इंग्लिश पेडागोजी में, ठीक है। तो audio visual audio visual media वाले क्वेश्चन को आपको करके जाना है, which type of media is required to required in teaching of English, ठीक है। Mention some audio visual aids that are useful in teaching of English, ठीक है। What is the importance of audio visual aids in English teaching, illustrate the use of three teaching aids which you have used in class teaching. तो ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तीन बार रिपीट हुआ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये रहता है, बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन लिखा हुआ आता है हर बार। Differentiate between the continuous and comprehensive evaluation, what are the difference technique of evaluation explain, ठीक है। What is the difference between continuous and comprehensive evaluation, how they affect the evaluation process, और differentiate between the continuous and comprehensive evaluation, what are the different techniques of evaluation that are useful in teaching English. तो ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, एक ही क्वेश्चन है, एक ही आंसर लिखना है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, दो बार आपका रिपीट हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, ठीक है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। क्वेश्चन की बात करें तो what is the importance of translation as a creative activity और what is the need and importance of translation. तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और एक आंसर आपको इसमें लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दो बार आपका रिपीट हुआ है। क्वेश्चन की बात करें तो differentiate between the curriculum, syllabus and text book, पाठ्यचर्या, पाठ्यक्रम और विषय वस्तु में आपको बताना है अंतर। नेक्स्ट की बात करते हैं, differentiate among the curriculum, syllabus and text book, repeated question है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक ही आंसर आपको लिखना है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चार बार आपका रिपीट हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, ठीक है। कंस्ट्रक्टिविज्म काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, write a short note on constructivism. What do you mean by constructivism, discuss the role of teacher as a research and guide, ठीक है। What do you mean by the constructivism, how can a teacher convert his classroom from rote memory to constructivism, यानी कि जो रट्टा तकनीक है उसको दूर करते हुए आपको कंस्ट्रक्टिविज्म मेमोरी को कैसे मतलब बढ़ाना है बच्चे की, ठीक है। What is the constructivism, how constructivism can create a joyful and creative learning atmosphere in classroom. तो ये क्वेश्चन आपका एक ही है, एक ही आंसर इस, इसमें लिखना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट आपका रहता है कंस्ट्रक्टिविज्म वाला क्वेश्चन, ठीक है, हंड्रेड परसेंट आएगा, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तीन बार आपका रिपीट हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। What are the difference, what are the different techniques of asking a question in the classroom, ठीक है। Mention the main types of questions और mention various type of question. तो भाई काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। क्या ये प्रश्नावली विधि, जिसको हिंदी में प्रश्नावली विधि कहते हैं, यानी कि वो क्वेश्चंस, उन क्वेश्चंस की बात कर रहा है जो आप बच्चों से पूछेंगे, जो लेसन प्लान में होते हैं आपके, जो आप बच्चों से पूछते हैं, स्टार्टिंग के जो क्वेश्चन होते हैं उनकी बात कर रहा है। स्टार्टिंग में जो आप बच्चों से पूछते हैं, जैसे आप क्लास में एंटर करते हैं, पढ़ाना स्टार्ट करते हैं, तो आप बच्चों से जो पढ़ाने वाले हैं उसके बारे में कुछ क्वेश्चन पूछते हैं और फिर आप उनको क्या करते हैं, निरुत्तर कर देते हैं, फिर उसके बाद समझाना स्टार्ट करते हैं। तो वो क्वेश्चन के कौन कौन से आप क्वेश्चन पूछेंगे वो मेंशन करने हैं ये आप क्लासरूम में, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तीन बार रिपीट हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। Write a short note on a language laboratory, write the importance of language laboratory in English teaching, और what is the language laboratory, why it is important in English teaching. तो ये क्वेश्चन आपका भाई बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आपका ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, देखिए कितने, एक दो तीन चार और पाँच बार आपका ये क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आपका रहता है। क्वेश्चन की बात करें, how an English teacher can enhance the creative and critical thinking of student, what are the different ways of motivate the creative and critical thinking of the learner, how can English teacher enhance the creativity of the learner with the help of translation, how can English teacher enhance the creativity and imagination of the learner and write the importance of the translation as a creativity activity. तो भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका ये क्वेश्चन रहता है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। आंसर आपको इसका एक ही लिखना है, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि एक बार आया है लेकिन इंपॉर्टेंट रहता है। Mention a some activities that, वही ये तो पीछे वाला ही है, ठीक है। तो ये आपका फिर से छः बार आपका रिपीट हो गया, वही क्वेश्चन है, mention some activities that enhance a creative and critical thinking among a learner. तो भाई वही है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट रहता है, हंड्रेड परसेंट आपका आपका एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहता है, explain the concept of curriculum, how it how it is different from syllabus. तो ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, what do you mean by the evaluation, what are the never techniques of evaluation in English teaching. तो ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, write the main steps of teaching of drama. तो ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट रहता है, आपको बताना है, मेन स्टेप बताने हैं आपको Teaching Of ड्रामा के, इंपॉर्टेंट रहता है आपका ये वाला क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, differentiate between the continuous and comprehensive evaluation. तो भाई क्या है ये कॉन्टिन्यूअस और कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन? ये आपका सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के बारे में पूछ रहा है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के बारे में हमका डिफ्रेंशिएट करिए इन दोनों के बीच में, ठीक है। तो यही वो वो ही क्वेश्चन है आपका ये जो हमेशा आपका देखने को मिलता है हर एक पैडागोजी में, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। तो यही थे आपके सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी के सभी, जो कि आपको हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेंगे। Teaching Of English का आपका ये सब्जेक्ट था, जो कि आपका BEd 2nd Year का आपका ये सब्जेक्ट था, ठीक है। सारे क्वेश्चन करने हैं। अब Guess Paper में से तो आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है, जितने भी Guess Paper में क्वेश्चन बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा कम है, चौदह से पंद्रह ही क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, और चौदह से पंद्रह क्वेश्चन ही आपको आठ से च-, आप आठ के आठ क्वेश्चन आपको वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आते रहे। कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की BEd 2nd Year की अब आपकी बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहेगा, खुश रहेगा। नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद।